बॉलीवोड में आज के दौर में ऐसे कई अभीनेतिया हैं। और पर जियोती रंधावर से शादी कीती हो शादी के बाद ये इंडूस्री में आई और छागें पर इनके पती का इनका उनसे फेमस होना पसंद नहीं आया जिसके चलते दोनों में बाद हुए और फिर तलाक लेकर अलग हो गए तलाक के बाद ये थोड़ी तूटी तो सहीं गुलजार राके ने जब गुलजार से शादी करने के लिए हा की थी तो जब गुलजार सहाब ने उनकी आगे शादी की बाद फिल्मों में कामना करने की शाद रखी थी जिसे इन्होंने माल लिया था पर शादी के बाद जब इने लगातार काम मिलता रहा और ये उनसे ना करती रही तब गुलजार सहाब को एसास हुआ कि उंकी पत्नी कितनी पड़ी एक्ट्रोस है पर और मर्दों कि तरह उन्हें पेड़ा की तलही उन्हें बीवी से इनस्ningar कैया है और उन्होंने इन्हें काम करने से म openness कर दिया पर इन्हों ने काम करने की जिद रखी तो इनके पती ने इनके सामने उन्हें और करीयर में से एक चीज़ को चूस करने के लिखा तो इन्हों ने करीयर को चूस किया और पती को चोड़ दिया कौंकरा सेन शर्मा और रनवीर शौरी का तलाग भी काफी चर्चा में रहा था पर दोनों का तलाग भी इनके पती से जादा फेमस होने की वज़े से हुआ था क्योंकि रनवीर को तो फिल्म में नहीं मिल रही थी पर इने एक के बाद एक काम मिल रहा था जो उन्हें पसंद नहीं आया और फे तलाग के साथ दोनों का रिष्टा समाप्त हो गया तो दोस्तों आपके केने चेंगे इन अभी नेत्री के बारे में कमेंट करके जूर बिताएं साथ यसी तवाम को ब्रेज़ारने के लिए चानल को सब्सक्राइब करने ना बोलें